Hello friends, welcome back to my kitchen. आपका हमारी किचन में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बना रहे हैं गोलगप्पा, सूजी के गोलगप्पा, जो कि आसानी से आप घर पे बना सकते हैं, वो भी फुले फुले। तो सबसे पहले मैंने सूजी ली है, यानी सेमोलिना ली है, जो कि मैंने ये 500 ग्राम का पैकेट है। तो अगर आपके पास मेजरिंग कप है तो आप उससे भी नाप के इसमें सूजी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसको हाफ हाफ कर लिया, यानी 500 ग्राम ग्राम का हाफ हो गया 250 ग्राम। तो मैंने इसको आधी ले ली है नाप के, आधा आधी सूजी जो है 250 ग्राम मैंने इसके अंदर ले ली है। 250 ग्राम सूजी के अंदर मैं इसमें ऐड करूँगी चालीस एम एल, पचास एम एल इसमें मैं तेल ऐड करूँगी, क्योंकि ये थोड़ा कप खाली है, ये साठ एम एल का कप है, यानी थोड़ा सा खाली है, यानी ये पचास एम एल जो तेल है, तेल या घी आप कुछ भी ले सकते हैं। मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। इसको हम अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से इसको सारी कहीं से कहीं भी सूजी आपकी सूखी हुई नहीं होनी चाहिए, पूरा तेल में अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब हम जो है तेल पानी गर्म करेंगे। पानी हमें जो है तेज़ गर्म कर कर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और उसे भी हम मिक्स कर लेंगे। हम इसके अंदर कम से कम जो है जितना हमने तेल लिया है, यानी यानी हमने पचास एम एल इसमें तेल लिया है तो उसका दुगना यानी सौ एम एल इसमें हम जो है पानी ऐड करेंगे। तो हमने जो एक बार थोड़ा सा पानी ऐड किया है, थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर तेज़ गर्म है ये, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक डो बना लेंगे। सारा पानी हमें अभी ऐड नहीं करना है, धीरे धीरे हमें थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर ऐड करना है और कम से कम पंद्रह मिनट हमें जो इसको इस तरीके से इकट्ठा कर कर छोड़ देना है। हमें अभी मलना नहीं है इसको, सिर्फ इस तरीके से इकट्ठा कर कर कम से कम हमें दस से पंद्रह मिनट जो है इसको इस तरीके से इकट्ठा करके हम इसको छोड़ देंगे। और पंद्रह मिनट बाद जो है हमारा डो जो है उसको हम चेक करेंगे तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो गया है पहले से। अब हम इसको जो है हाथों से मलेंगे अच्छी तरह से, इसको दोनों हाथों से हम जो है इसको अच्छी तरह से इस तरीके से हम जो है इसको बिल्कुल सॉफ्ट बना लेंगे। और ये आप देखोगे कि सूजी जो है एकदम आटे जैसी बन जाएगी, ये सूजी का डो लगेगा ही नहीं, ये ऐसे लगेगा जैसे हमने आटे का या मैदे का डो हमने इसको तैयार किया है। तो हमारा जो डो है वो हमने तैयार कर लेंगे इस तरीके से। और हमारा जो डो है वो इस तरीके से हम काफ़ी देर तक कम से कम पंद्रह से बीस मिनट हमें मलना है। और ये डो जो है वो बहुत ज़्यादा ना ही तो पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, यानी रोटी जो हम बनाते हैं उससे थोड़ा सा पतला होना चाहिए ये। और उसके बाद छोटी छोटी लोई लेकर हम इस तरीके से इसको चपटा बेल कर जो हमारे गोलगप्पे हैं वो रेडी कर लेंगे।
इस तरीके से हम सारे गोलगप्पे जो हैं एक एक दो दो बेलन मारकर हमारे गोलगप्पे जो हैं वो रेडी कर लेंगे और तेल जो है हमने गरम करना जो है वो रखा हुआ है और आपको जो डो है वो ध्यान रखना है। अगर आपका डो थोड़ा सा टाइट भी हो जाए तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं और अब हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे। एक एक गोलगप्पे जो हैं हम इसमें छोड़ते जाएँगे और हम अपने गोलगप्पे जो हैं इसके अंदर डाल के फुला लेंगे। तो इसी तरीके से हमारे जो गोलगप्पे हैं वो देखो कितने फूले फूले बन रहे हैं। तो हमारे जो गोलगप्पे हैं वो बिना किसी चीज़ के सिर्फ़ सूजी से ही हम जो है हमारे सूजी के गोलगप्पे जो है हमारे फूले फूले तैयार कर लेंगे। और अब हम बनाएँगे इसकी आलू का मसाला इसके अंदर भरने के लिए। तो हमने आलू और प्याज जो है वो आलू बॉईल करके ले लिए हैं और प्याज को बारीक काट के अंदर इसका, इसके अंदर हरा धनिया, साबुत धनिया और हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला, अमचूर पाउडर, नमक, मिर्च, मसा भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक और ये सब हम इसमें अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा सा हम सिंपल नमक भी इसमें ऐड करेंगे और मिर्च भी हम, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो आप मिर्च थोड़ा ज़्यादा रख लें। और इस तरीके से हम इसमें उबले हुए छोले भी इसमें ऐड कर सकते हैं और हमारा जो आलू की स्टफिंग है वो हम अच्छी तरह से इसको मिक्स करके जो है हम काला नमक भी इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे और हम इसको जो है अच्छी तरह से इस तरीके से हाथों से मैश कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे और हमारे जो आलू की स्टफिंग है वो तैयार हो जाएगी। आलू की स्टफिंग तैयार होने के बाद जो है हमारे गोलगप्पे भी रेडी हो चुके हैं, उसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब हम जो है आलू की स्टफिंग भर के इसको सर्व करेंगे करेंगे और हम जो है अपने गोलगप्पे को लेके इस तरीके से इसको फोड़ कर थोड़ा थोड़ा तोड़कर और जिसमें आलू की स्टफिंग है वो भर लेंगे और पानी डाल के इसको सर्व करेंगे। आप चाहें तो इसमें बूंदी और भुजिया वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है। Thanks for watching.